Hello friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको बहुत ही खास किस्म का एक बैग बनाना बताऊंगी। ये बैग उनके लिए है जो स्पेशली बुनाई वगैरह का काम करते हैं। तो देखिए, ये मैंने क्विल्ट पीस लिया है। ये क्विल्ट पीस 16 इंच लेंथ है, 14 इंच इसकी विड्थ है। और जितने भी क्विल्ट पीस लिए हैं इनका मेज़रमेंट स्क्रीन पे शो है। ये देखिए, 16 इंच का जो एरिया है इस पर 10 इंच ऊपर जाकर निशान लगाएंगे। तो एक निशान मैंने यहाँ पे लगा लिया, दूसरा यहाँ पर लगाएंगे 10 इंच पे ही। इस 10 इंच से 10 इंच के मार्क को मिला देंगे। 14 इंच के एरिया में सेंटर मार्क का निशान लगाएंगे 7 इंच पे। मैंने 7 इंच पे निशान लगाया। 2 इंच पे यहाँ निशान लगाएंगे, 2 इंच पे यहाँ निशान लगाएंगे, टोटल 4 इंच हो जाएगा। यहाँ से ये 5 इंच है, नीचे से भी 5 इंच का निशान लगा लेंगे। इस 5 इंच से 5 इंच को मिलाना है, तो यहाँ भी 5 इंच, यहाँ से 5 इंच 5 इंच को मिला लेंगे। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे दोनों साइड। और जैसे ब्लाउज़ और कुर्ती वगैरह में हम लोग आर्म होल का निशान लगाते हैं राउंड में, बस ऐसे राउंड बना लेना है। ये 14 इंच है, centre mark 7 inch, 2 2 inch का ये 4 इंच हो गया टोटल, 5 इंच ये, 5 इंच ये। राउंड पे निशान। अब इसी राउंड पे कट करना है। देखिए, एक पीस मैंने कट कर लिया है, दूसरे साइड भी इसी तरह कर लेना है। तो ये दूसरा पीस है, इसे पिन से मैंने फिक्स कर लिया है और ये कट कर रही हूँ। 14 इंटू सेवन पॉइंट फाइव इंच का ये क्विल्ट पीस है, इस पर मैं ज़िप लगाऊंगी। तो 14 इंच के एरिया में ज़िप लगाना है। अब मैं इस पर टॉप स्टिच लगा लूँगी। तो मैंने टॉप स्टिच लगा लिया, मैरून कलर की ऐसे पट्टी लगा ली है। अब देखिए क्या करना है, जो मैंने फ्रंट साइड काटा था ऐसे पिन अप कर लेंगे और इस पर ऐसे स्टिच करेंगे तो हमारी ये पॉकेट बन जाएगी। तीनों तरफ से पैक कर देंगे पहले। तो ये मैंने तीनों तरफ से पैक कर लिया। अब ऐसे ही पट्टी लगानी है दूसरे साइड में। तो ये मैंने पट्टी लगा ली है। देखिए, इससे इस, हाँ, कोई भी कलर कॉम्बिनेशन आप यूज़ कर सकते हो, इससे इसकी ब्यूटी और इन्हेंस हो जाती है। साइडों से हम पट्टी लगा के फिनिश कर लेंगे तो फ्रंट साइड और बैक साइड सेम तरीके से फिनिश कर लेंगे। देखिए, मैंने दोनों साइड फिनिश कर लिया है।
अब क्या करेंगे, इनके शोल्डर जोड़ेंगे। तो ये कोई ड्रेस नहीं है, बैग है। मैं शोल्डर बोल रही हूँ ताकि आप इजीली समझ सको। सीधे साइड से ही जॉइंट करेंगे और इस पर टॉप स्टिच लगा देंगे। अब मैरून कलर का जो एक कपड़ा लिया था इसी पे ऐसे पट्टी लगा देंगे, तो ये जितने भी रफ एजेस है सारे छुप जाएंगे। अब जो ये मैंने गोलाई में आर्म होल जैसा कट किया है, इसके इसके लिए मैंने डेढ़ इंच की और एक पट्टी ली है, इस साइडों को फिनिश करेंगे। तो जैसे किसी ड्रेस में हम पट्टी या पाइपिंग वगैरह लगाते हैं ना, सेम इसी तरीके से इसको भी स्टिच करना है। अब जो भी एक्स्ट्रा बड़ी पट्टी कट कर लेना है, अंदर की तरफ फोल्ड करना है और स्टिच कर लेना है। वन फोल्ड टू फोल्ड अंदर पलटते हुए एक बराबर से स्टिच कर लेंगे। ये कपड़ा अपने आप सेट होता जाएगा और स्टिच करते जाएंगे। जैसा इस तरफ स्टिच किया है सेम अपोजिट डायरेक्शन में भी स्टिच कर लेंगे और ये पट्टी लगा के। तो ये देखिए हमारा फिनिश हो गया। अब साइडों से हम स्टिच कर लेंगे। टेन इंटू फोर इंच का ये मैंने क्विल्ट पीस लिया है, तो टेन इंच का फाइव इंच सेंटर मार्क हो जाएगा। ये देखिए मैंने फाइव इंच पे सेंटर मार्क लगा लिया, टू और फोर इंच में टू इंच का सेंटर मार्क हो जाएगा। अब क्या करेंगे, इस पे सेंटर मार्क लगाएंगे सेवन इंच, फोर्टीन इंच के एरिया में। बैक साइड पे भी ऐसे मार्क कर लेंगे और इसको फिक्स कर लेंगे पिन से। तो ये देखिए मार्क से मार्क मिलाते हुए ऐसे पिन से सेट कर लेंगे तो स्टिच करने में आसानी हो जाएगी और जो हमारे साइड्स हैं वो टू इंच वाले एरिया को एडजस्ट हो जाएगा। अब हम इसको चारों तरफ से पैक कर लेंगे। देखिए हमारा स्टिच हो गया। अब मैं इसको पलट के दिखाती हूँ आपको। सारे कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लीजिएगा। ये देखिए साइडों से तो फिनिशिंग आ गई है, बट ये हमारा बॉटम फिनिशिंग नहीं आई है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसको ऐसे खींच के पकड़ेंगे और ऐसे स्टिच कर लेंगे। तो जितना भी रफ एज है वो अंदर चला जाएगा। तो चारों तरफ से ऐसे ही स्टिच कर लेंगे। देखिए तो हमारा ये बॉटम भी बिल्कुल फिनिशिंग से बन के रेडी हो गया। देखिए इस तरीके से। ये देखिए हमारा बैग खड़ा हो जा रहा है, मतलब इसकी फिटिंग सारी तरफ से अच्छी है। ये फ्रंट साइड है, इसको इस तरीके से लेना है, इस तरह से कैरी करना है। जो सिलाई का काम करना है सिलाई चलाना है, ऊन इसके अंदर रहेगी। फ्रंट पे जो ये जिप दिया है इसमें मोबाइल है, चाबी है, पैसे हैं, कुछ भी आपको देखिए बिल्कुल नीटली पॉकेट बनी है हमारी। तो एक पॉकेट मैंने यहाँ दिया है, आपको पीछे देना हो बैक साइड में तो आप वहाँ भी दे सकते हो। साइड से जो ये आपको खड़ा सा दिख रहा है ना, यहाँ पे आप सुई धागे से स्टिच कर लीजिएगा तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाएगा।
तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.